खास करके मुंबई और महाराष्ट्र में राजनीतिक स्थिति भले कुछ भी हो, लेकिन एक नाम जो हमेशा मायने रखता है उसमें से raj thackeray एक हैं। और हाल ही में जो एल्फिंस्टन रोड हादसे के बाद में जो मुंबई में मोर्चा निकाला गया था, उसके बाद लोगों का गुस्सा लोगों तक पहुंच बाहर पहुंचाने में उन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। तो इस सेशन की हम शुरुआत करेंगे, क्योंकि आजकल raj thackeray दोबारा अपनी राजनीतिक गतिविधियों में नजर आ रहे हैं और फेसबुक पर अपने कार्टून्स के जरिए वो देश की तमाम परिस्थितियों पर राजनीतिक भाष्य करते हैं। तो मैंने सोचा कि शुरुआत करते समय उनका एक कार्टून पहले हम दिखाएंगे और उससे हम शुरुआत करेंगे, उस पर बात करते हुए शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहला कार्टून, हमने कुछ कार्टून आपके इकट्ठा किए हैं। तो सबसे पहला कार्टून अगर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो ये कार्टून आप देख सकते हैं कि जिसमें दाऊद इब्राहिम narendra modi प्रधानमंत्री को खींचते हुए दो हज़ार उन्नीस के चुनाव की तरफ ले जा रहा है। राज जी, क्या बताना चाहते हैं आप इस कार्टून के जरिए?
पहले मैं आज तक का आभारी हूँ, मैं आपने मुझे यहाँ पे बुलाया। पहली बात तो यह है कि मेरा मेरा करियर शुरू हुआ कार्टूनिस्ट। मैं पहले हमारा जो मैगजीन है मार्मिक, उसमें मैं व्यंग्य चित्र निकालता था। उसी दौरान जब आ, मुझे एक बार पूछा गया लोकसत्ता के लिए, तो लोकसत्ता मराठी न्यूज़पेपर है जहाँ पे मैंने दो साल मैं फ्रीलांसर करके मैंने काम किया। उसके बाद हमारा वो सामना आया। फिर बीच में बहुत साल ऐसे गए कि जहाँ पे मैं कार्टून निकाल नहीं पाया। मेरे भाषण में बहुत बार मेरे शब्दों से व्यंग्य चित्र बाहर आए, लेकिन कर नहीं पा रहा था, क्योंकि अगर करूं तो मैं किस न्यूज़पेपर के लिए करूं। अगर आपको तो मालूम है, अभी आपने यहाँ पे आज मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, यहाँ से निकलने के बाद मेरे फ़ोन शुरू हो जाएंगे, हमें भी इंटरव्यू चाहिए, नहीं देते हैं तो नाराज़ हो जाते हैं। वैसे ही किसी न्यूज़पेपर को अगर मैं कार्टून दे दूं तो दूसरे लोग नाराज़ हो जाते हैं। और करते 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 ये फेसबुक का शुरू किया। ऐसे कोई बात नहीं कि मैंने मैंने हाल ही में देखा जाए तो मैंने बहुत लेट शुरू किया है ये।
लेकिन जब मैं न्यूज़पेपर में जब भी मैं पढ़ता हूँ, पढ़ता था, तो व्यंग्य चित्र तो दिखाई देते ही हैं। जैसे आपको किसी कोई न्यूज़ दिखाई देती है, वैसे हमें भी व्यंग्य चित्र दिखाई देता है। तो अच्छा लग रहा है कि मैं व्यंग्य चित्र शुरू कर रहा हूँ। और
आपको कैरेक्टर्स भी बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं ऐसा लगता है आजकल,
नहीं, क्या है, कैरेक्टर्स मिल रहे हैं लेकिन आपके चैनल से और न्यूज़पेपर से न्यूज़ नहीं मिल रही है, तो न्यूज़ ढूंढनी पड़ रही है क्योंकि कोई न्यूज़ दिखा नहीं रहा है, कोई बता नहीं रहा है, कोई
इसीलिए तो आपको बुलाया। नहीं, इसीलिए तो आपको बुलाया। आप आपका इशारा किस तरफ है?
आप लोगों की तरफ
नहीं, लेकिन किस चीज़ की तरफ है? आपका कहना है कि चैनल्स या मीडिया अपना काम नहीं कर रही है, आपका आप, आपका ये कहना है, आप इसकी तरफ इशारा कर।
<laughs> न्यूज़ तो दिखा नहीं रही हैं आप, जो भी न्यूज़ आ रही है वो सोशल मीडिया पे आ रही है।
तो खैर इसीलिए तो आपको बुलाया कि आप उसके बारे में कुछ बात करें। जो आ, तो इसलिए पूछ रहा हूँ कि जो आपने व्यंग्य चित्र हमने अभी दिखाया, उस पर आपने दिखाया कि दाऊद इब्राहिम narendra modi प्रधानमंत्री को दो हज़ार उन्नीस के चुनाव की तरफ खींच कर लेके आ रहे हैं।
पूछेंगे आप? जी।
आप क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, आप क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली उसके हिसाब से दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन के लिए बीजेपी गवर्नमेंट, वैसे उनको दिखाने के लिए कुछ है नहीं, लेकिन आ, आ, ये देश है ऐसा एक इमोशनल देश है जहाँ पे इमोशंस बहुत काम करते हैं। तो वहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं कि एक तो जो मुझे दिल्ली से बाहर बहुत सारे लोगों से, भारतीय जनता पार्टी के लोगों से भी मुझे जो समझा बताया गया कि वो सोच रहे हैं कि दाऊद इब्राहिम को यहाँ पे लेके आएंगे। एक तो इतने सालों से वो वांटेड की लिस्ट में है, बहुत ऊपर नाम है उनका, और अगर वो दाऊद को हम लोग लेके आएंगे तो देश में एक जश्न होगा कि दाऊद को देखिए कोई नहीं लेके आया, लेकिन narendra modi जी लेके आए, तो इलेक्शन लड़ने के लिए उनको आसान रहेगा। या तो छोटा मोटा एक कारगिल जैसा एक युद्ध करे जिससे लोगों के सेंटिमेंट्स जाग उठे, या तो कहीं कुछ कौमी दंगे भड़के। ये दो तीन चीज़ें होती हैं। तो उसमें एक वो दाऊद का जो था वो मैंने आ, मेरे भाषण में मैंने कहा था, तो उसके ऊपर का ये व्यंग्य चित्र है।
लेकिन अगर दाऊद को ले आते हैं तो ये सरकार की उपलब्धि होगी, सरकार ये दिखाने की कोशिश करेगी।
नहीं, बात यह है कि जरूर
दाऊद को लाने की बहुत सारी कोशिशें हुई है लेकिन कोई कामयाब नहीं हो पाया उसमें।
बात ऐसी है कि दाऊद को यहां आना है, गवर्नमेंट को यहाँ लाना है वो बात अलग है। मैंने मेरा अगर पूरा भाषण अगर आप सुनेंगे तो उसमें मैंने कहा था कि उसकी कुछ स्थिति ठीक नहीं है, तबीयत ठीक नहीं है, और उसके हिसाब से उसे लगता है कि मेरा जहाँ पे जन्म हुआ है उस भूमि में जाके मैं मरूं, और उसके लिए उसको वो खुद चाहते हैं, चाहता है कि मैं हिंदुस्तान आ जाऊं। आज वो चाह रहा है इसलिए आप लेके आ रहे हैं, अदरवाइज आज तक क्यों नहीं आया फिर? आज तक का मतलब
कोशिश चल रही है सरकार की तरफ से। सरकार का ये कहना है कि
देखिए, दाऊद यहाँ पे आए, यहाँ पे उसे जो भी सज़ा मिले वो तो अच्छी बात है, लेकिन इस इसका अगर आप राजकारण राजनीति कर रहे हैं तो वो गलत है।
राजनीति अगर करें,
वही दिखाना था मुझे।
कुल मिलाकर ऐसा दिख रहा है कि आपका इशारा प्रधानमंत्री की तरफ से जिन मुद्दों पर राजनीति की जा रही है उस पर है।
ये बहुत हैवी है ये
मीडिया मीडिया में वजन होता है तो थोड़ा सा इसके लिए वो इसमें भी आ गया मेरे ख्याल से।
आपके। ठीक है, बताएं, बोलिए।
तो कुल मिलाकर ऐसा लग रहा है कि आप आपका जो इशारा है वो जो प्रधानमंत्री की तरफ से अपनी उपलब्धियों का राजनीतिकरण किया जा रहा है, ये आपका कहीं ना कहीं इशारा करने की बात है। इसमें एक एंटी मोदी रैंट दिखाई देता है कुल मिलाकर। जैसे आपके हाल ही में कुछ बयान थे, आपका आपकी यात्रा हमने देखी कि narendra modi ही देश के प्रधानमंत्री हो सकते हैं से लेकर इतना झूठा प्रधानमंत्री मैंने नहीं देखा, ये आपका हाल ही में किया हुआ बयान है। तो ये फर्क किस तरीके से होता गया? क्या तीन साल में आपने जो आ, सरकार देखी, क्या वो आपको लगता नहीं है कि उसमें कुछ उपलब्धि की है? जिस तरीके से अभी अरुण जेटली भी प्रेस कॉन्फ्रेंस ले रहे हैं, उन्होंने कहा कि हमने, अरुण जेटली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली कल, उन्होंने कहा कि किस तरीके से हमने अलग अलग मुद्दों पर, आ, खास करके आर्थिक मुद्दों पर
कौन? नहीं, देखिए देखिए बात ऐसी है कि जब जैसे परिस्थिति बदलती है वैसे भूमिकाएं बदलती है। एक समय था जब सबको लगा था कि narendra modi जी इस देश की देश को संभाल सकते हैं, अच्छा हो सकता है। और जब मैं गुजरात गया था, मैं गुजरात जब गया था तब रतन टाटा साहब, उन्होंने जब कहा था कि गुजरात जाना चाहिए, तब मैं गया था। मुझे लगा कि जिस तरह से उन्होंने मेरे सामने एक पिक्चर क्रिएट किया गुजरात में, मुझे लगा कि इस तरह के कोई इस तरह का कोई प्रधानमंत्री अगर बने तो,
पिक्चर क्रिएट किया, यानी आपका कहना है कि आपको जो दिखाया गया उस पर आपको विश्वास नहीं है अभी।
क्योंकि बाद में जो क्लिप्स आए, बाद में जो लोग बता रहे थे, वैसे आज गुजरात की स्थिति है नहीं।
मसलन
जिस तरह की डेवलपमेंट दिखाई गई, आज अगर गुजरात में जब मैं था तब मेरी एक मेरा एक लास्ट प्रेस मेरी लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, तो उसमें भी मैंने कहा था कि आज भी अगर उद्योग क्षेत्र में सबसे एक नंबर पे देखा जाए तो महाराष्ट्र ही है।
लेकिन मुझे जहाँ जहाँ पे उन्होंने घुमाया, वहाँ पे जो स्थिति दिखाई, वो छोड़ के मुझे गुजरात नहीं दिखाया। और जो आज पिक्चर सामने आ रहा है, गुजरात के लोगों से आ रहा है, वो अलग पिक्चर है, वो चित्र अलग है लोगों के साथ।
उनको लगता है कि जो उन्होंने किया है उसकी उपलब्धियां वो लोगों के सामने जाके गिनवा रहे हैं चुनाव में।
तो बताने की क्या जरूरत है, अगर लोग किया है तो लोगों को मालूम होना चाहिए। अब बार बार जाके क्या बता रहे हैं कि ये मैंने किया,
पर राजीव, उनको अधिकार तो है कि अगर उनको लोगों के सामने रखने।
नहीं, शोभा नहीं देता। बात ऐसी है कि वो पचास बार जाए, देश का प्रधानमंत्री एक स्टेट में जाके इस तरह से रैलीज ले, ले रहे हैं, मुझे लगता है कि, और उनके ही होम टाउन पे, तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ी कमजोरी है।
आपको लगता है कि बीजेपी अपने आप को कहीं कमजोर महसूस कर रही है गुजरात में? क्या इसी के वजह से narendra modi जो उनके स्टार कैंपेनर है एक तरीके से, उनको बार बार गुजरात में पेश किया जा रहा है?
नहीं, और मैं वापस मैं सोशल मीडिया की बात कर रहा हूँ करूँगा क्योंकि उसी के ऊपर ज़्यादातर क्लिप्स आते हैं जो आप भी देख रहे हैं कि narendra modi जी का भाषण चल रहा है और लोग उठ के चले जा रहे हैं। ये दो हज़ार चौदह, दो हज़ार पंद्रह इसमें कभी दिखाया नहीं दिया जो आज दिख रहा है।
क्या कारण लगता है आपको? हार्दिक पटेल कहता है,
क्या कारण लगता है वो आप जाके गुजरात में पूछिए।
आप जा चुके हैं गुजरात में, आपकी बात
नहीं, जा चुका तो मैं तो कब का गया था,
हमने सुना कि हार्दिक पटेल कहता है कि raj thackeray मेरे हीरो हैं, मैं उनसे मिलना चाहता हूं। आपने सुना उसके बारे में?
नहीं
हार्दिक पटेल आजकल गुजरात में काफी बड़ी आ, काफी पब्लिक,
वो सुना है, उसके पहले का सेंटेंस नहीं सुना था।
क्या क्या लगता है आपको कि हार्दिक पटेल आज इतने पॉपुलर हो रहे हैं, एक पटेल आंदोलन वहां पर खड़ा हुआ है, ये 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 जातिगत राजनीति की तरफ दोबारा खींचने की बात हो रही है कहीं ना कहीं।
नहीं, अच्छी बात है ना कि ये यंगस्टर्स आ रहे हैं। नहीं, बात जा, बात जात की नहीं है। मुझे लगता है कि अगर युवा पीढ़ी अगर राजनीति में आ रही है, लोग उनके पीछे जा रहे हैं, तो अच्छी बात है।
दूसरी तरफ बीजेपी भी अपना पूरा फोर्स गुजरात पे लगा रही है। जाहिर सी बात है कि गुजरात इलेक्शन एक अहम इलेक्शन है उनके लिए, किसी भी पार्टी के लिए होंगे, लेकिन हमने देखा कि
होनी नहीं चाहिए थी।
कोई भी स्टेट इलेक्शन की
नहीं नहीं, गुजरात नहीं होनी चाहिए थी। जो उन्होंने जो दावा किया था कि गुजरात में हमने इस तरह का डेवलपमेंट किया है, अगर ये लोगों को मालूम है, ये सारी चीज़ें मालूम है, उसके बाद इतने सारे चीफ मिनिस्टर्स, खुद प्रधानमंत्री, उनके वो पार्टी के प्रेसिडेंट से लेके सब लोग वहां पे जाके बैठ के सारी चीज़ें कर रहे हैं, ठीक नहीं है। ठीक नहीं है मतलब आ, वो कुछ भी कर सकते हैं लेकिन अच्छा नहीं लगता।
पूरी ताकत एक तरीके से झोंक दी है उन्होंने। योगी आदित्यनाथ हमने देखे कि वो उन्होंने काफी रैलीज ली उनकी जी।
उनकी भी रैली देखी मैंने, वो खाली सड़कों पर हाथ कर रहे थे।
कौन दिख रहा था मुझे नहीं मालूम उनको खाली सड़कों पे।
आज हमने देखा कि वो ताज विजिट कर रहे थे आज, जो ताज की कंट्रोवर्सी खड़ी हुई है, तो ये आप आपका ये हमेशा कहना है कि एक जानबूझकर खड़ा किया हुआ मॉडल लगता है जो आप जो आपने कार्टून के जरिए बता रहे हैं।
ये दूसरा कुछ दिखाने के लिए है नहीं, इसलिए ये ताजमहल निकालते हैं और बाकी सारी चीजें निकालते हैं। आज तक समझा नहीं क्या वो, क्या उनका योगी आदित्यनाथ, उनकी क्या उम्र होगी मुझे नहीं पता, इतने इतने सालों में पता नहीं चला वो कब्र है, सबको मालूम है वो कब्र है। लेकिन ताजमहल की तरफ देखने का आपका नजरिया कैसा है? मुझे लगता है कि एक आर्किटेक्चर का एक बहुत खूबसूरत नमूना है वो, जिसे देखने के लिए विदेशों से लोग आते हैं, अपने देश से लोग जाते हैं। ये और एक नया तरीका राजनीति का। और मुझे नहीं लगता अभी लोग इतना इतने आ, इन मुद्दों पे भावुक हो जाएंगे।
लेकिन तीन साल में हमने देखा, यूपी में हमने देखा कि आपने खुद अभिनंदन भी किया था प्रधानमंत्री का जब यूपी में इतना भारी मैंडेट बीजेपी को मिला था। देश भर में जितने चुनाव हुए हैं, हर चुनाव में बिहार और दिल्ली छोड़कर हर चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को एक भारी संख्या में मैंडेट मिल रहा है। वो क्या कारण आपको लगता है? तीन साल से विपक्ष करीब करीब हाशिए पर आ गया है, तो उसका क्या कारण है?
नहीं, वो भी वो भी वो भी एक बार ज़रा थोड़ा सा डिटेल में जाके देखना चाहिए, क्योंकि उसकी भी आ, कुछ रिपोर्ट जो आ रहे हैं वो एक ई वी एम मशीन के भी बात चल रही है कि वो भी प्लांटेड हैं, रिग्ड हैं।
पर आप ये थियरी को मानते हैं कि ई वी एम मशीन्स planted हैं?
हाँ, कुछ जगहों से न्यूज़ ऐसी आई थी। अभी जैसे देखिए कि मुझे लगता है कि दिल्ली की सरकार ने कुछ किया था, उन्होंने विधानसभा में कि हम लोग दिखाते हैं कि किस तरह से मैनेज होती है मशीन, और उसके बाद उन्होंने निवडणूक अपना जो इलेक्शन कमिश्नर जो है वो इलेक्शन कमिश्नर को उन्होंने कहा कि हमें मशीन दे दो, हम लोग दिखाते हैं।
विधानसभा में उन्होंने एक प्रेजेंटेशन दिया,
तो इलेक्शन कमिश्नर से कहा कि मशीन नहीं देंगे। अभी मशीन नहीं देंगे तो कैसे दिखाएंगे?
बट इलेक्शन कमीशन ने यह कहा था कि आप हमारे सामने आके डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाइए अगर आपको लगता है तो।
अगर आप नहीं नहीं अगर आ, तो जाने के लिए तैयार थे, मशीन देने के लिए तैयार नहीं थे वो। इलेक्शन कमिश्नर अगर मशीन देने के लिए तैयार नहीं है तो हम, हम लोग आ, वो जाके डेमोन्स्ट्रेशन देंगे कहाँ पे? जहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन दिया तो उन्होंने कहा कि ये मशीन तो आपने बनाया हुआ है, तो उन्होंने कहा फिर आपका मशीन दे दो, तो बोले हम लोग मशीन नहीं दे सकते।
बीजेपी को लगता है कि हारे हुए लोगों का गेम है, अगर आप चुनाव हार जाते हैं तो कोई भी चुनाव हार जाता है तो ई वी एम मशीन पे सवाल उठाओ। सालों से ई वी एम मशीन से चुनाव लड़े जा रहे हैं।
ई वी एम मशीन के ऊपर तो उन्होंने ही तो सवाल उठाए थे। मुझे लगता है किरीट सोमैया ने, किरीट सोमैया सुप्रीम कोर्ट तक चले गए थे कि ई वी एम में प्रॉब्लम है। जब कांग्रेस जीती तो आपको ई वी एम का प्रॉब्लम आया, आप जीत रहे तो बोल रहे कि ये जनमत है। कमाल का तरीका है ये।
दूसरे मुद्दे पर हम जी
इत, इतने सालों में बीजेपी को इतने वोट कभी मिले नहीं किसी स्टेट में, आज क्यों मिल रहे हैं? पूछताछ तो करनी चाहिए।
आपने कहा कि स्थिति के हिसाब से भूमिका बदल जाती है। एक भूमिका थोड़ी नजर आती है बदली हुई कि आजकल आपका एंटी गुजराती भूमिका काफी हो रही है, खास करके बुलेट ट्रेन को लेकर हमने देखा और आपने उसको जोड़ दिया एल्फिंस्टन रोड पे जो हादसा हुआ उसके बाद आपने एक बहुत बड़ा मोर्चा निकाला, लोगों का गुस्सा आपने सरकार के खिलाफ सामने रखा। तो आपने कहा कि बुलेट ट्रेन होनी ही नहीं चाहिए,
हम्म
उस पर लोगों का यह कहना है कि होनी ही क्यों नहीं चाहिए? अगर बुलेट ट्रेन प्रगति की निशानी है, अगर आगे बढ़ने की निशानी है, विकास की निशानी है, तो बुलेट ट्रेन हो जाए, बाकी चीजों पर भी ख...
मैं आप मैं आपको एक बात बताता हूँ, दो तीन चीज़ें हैं इसमें। पहली बात तो ये है कि इस देश की पूरी जो रेलवे की समस्या है वो अगर पूरी ठीक ठाक करनी है तो मुझे लगता है वो काकोड़कर समिति जो उन्होंने जो उनका रिपोर्ट दिया था, उन्होंने कहा कि देश की पूरी रेलवे व्यवस्था अगर ठीक करनी है तो उसके लिए एक लाख करोड़ रुपए की ज़रूरत है, हर साल बीस हजार करोड़, वो उनका रिपोर्ट है।
जी।
तो अगर एक लाख करोड़ में अगर पूरे देश की अगर रेलवे सुविधा अगर ठीक हो सकती है, अच्छी हो सकती है, लोगों को अच्छी सुविधाएं मिल सकती है, तो सिर्फ मुंबई अहमदाबाद को एक लाख दस हजार करोड़ का लोन लेके बुलेट ट्रेन लाने की जरूरत क्या है? नंबर एक। नंबर दो, बुलेट ट्रेन इसलिए होती है कि आपका लंबा सफर कम समय में आप आपका हो जाए। कि पकड़ लो मुंबई दिल्ली है, मुंबई चेन्नई है, मुंबई कोलकाता है, दूर का, या तो कन्याकुमारी से लेके दिल्ली तक हो या कश्मीर तक, कुछ लंबा सफर हो तो उसके लिए एक बुलेट ट्रेन चलो हम लोग समझ सकते कि अगर उतना उतनी ज़रूरत है तो।
जी ठीक।
मुंबई अहमदाबाद उतनी ज़रूरत तो है नहीं। यहाँ के कुछ गुजराती लोग और गुजरात के कुछ गुजराती लोग, इनके लिए आप एक लाख दस हजार करोड़ का कर्जा उठाएंगे देश के ऊपर, यानी एक लाख दस हजार का कर्जा आप बाहर से लेंगे। देखिए मुंबई को जरूरत नहीं है, उनको लगता है कि अहमदाबाद और या और गुजरात को जरूरत है, तो मुझे लगता है कि बहुत कम लोगों को जरूरत है।
महाराष्ट्र सरकार को लगता है कि मुंबई को जरूरत है, मुंबई अहमदाबाद कॉरिडोर निकले।
एक नहीं, महाराष्ट्र सरकार, महाराष्ट्र देखिए महाराष्ट्र सरकार अभी कुछ बोल भी नहीं सकती, वो क्या बोलेंगे खिलाफ, हिम्मत है क्या उनकी? एक तो वो बिठाए गए हैं, उन्होंने सोच लिया तो निकालेंगे, बाजू में कर देंगे, दूसरा बैठा देंगे, तो किसी की हिम्मत नहीं, उनकी ओपिनियन छोड़ दो आप। मुंबई गुजरात बहुत सारी ट्रेन हैं ना आज, और एक लाख दस हजार करोड़ का कर्जा हम लोग बाहर की किसी देश से उठा रहे हैं, किसी एक स्टेट के लिए, किसी एक शहर के लिए, और जिसका ब्याज पूरा भरेगा या उसकी उसका रीपेमेंट करेगा पूरा देश।
पॉइंट वन परसेंट से ब्याज लिया है, पंद्रह
नहीं, वो आप ठीक से दे, नहीं नहीं क्यों? अगर आपको बुलेट ट्रेन करनी है तो गुजरात की गुजरात अंदर आप कर लो, जो भी करना है आपको कर लो। आपके कुछ हिडन एजेंडा के लिए आप इतना कर्जा उठाएंगे।
हिडन एजेंडा मतलब जी।
मैं आता हूं, मैं इमीडिएटली पत्रकार की तरह ऐसे मत आ जाओ, मैं बता रहा हूं ना, मैं सब कुछ बता दूंगा, मुझे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि मैं, और मेरा कोई हिडन एजेंडा नहीं है। तो किसी एक स्टेट के लिए या किसी एक शहर के लिए बस आपको लगता है इसलिए इस देश का हर एक आदमी वो कर्जा अपना अपने अपने सर पे ले ले। क्यों उत्तर प्रदेश ले ले, क्यों महाराष्ट्र ले ले, क्यों कर्नाटका ले ले, क्यों तमिलनाडु ले ले? और सीधी सीधी जो बातें हो रही हैं उसको आप टेढ़ा क्यों कर रहे हैं? एक तो उनका जो हिडन एजेंडा, जो मैंने जो बात कही थी वो एक मुझे लगता है एक साठ साल पहले की बात है, जब संयुक्त महाराष्ट्र का जो आंदोलन यहाँ पे हुआ था, तो वही तो आंदोलन था कि गुजरात मांग रहा था कि मुंबई हमें चाहिए, लेकिन महाराष्ट्र महाराष्ट्र का हक ही था मुंबई के ऊपर पहले से, और उसके ऊपर जो लड़ाई हुई थी उसमें मुंबई महाराष्ट्र को उस वक्त मिली थी, और क्योंकि वो बीच में ही आते हैं तो गुजरात का कुछ सवाल ही नहीं आता था। तो वो एक उनका जो पुराना, उनकी जो पुरानी जख्म है वो उसे भरने के लिए सारा बुलेट ट्रेन का एक सपना दिखा रहे हैं। वो क्या इतना हमें समझ में नहीं आता क्या कहाँ कहाँ पे क्या हो रहा है?
आपको याद होगा कि narendra modi जब विधानसभा चुनाव के समय यहाँ पर प्रचार करने आए थे तो उन्होंने अपनी भाषा भाषण में ये साफ किया था कि मुंबई को अलग करने का ये प्रोपेगेंडा है, हमारा ऐसा कोई प्लान नहीं है और ना ही हमारी ऐसी कोई
देखिए, बात ऐसी है कि जो उन्होंने पहले कहा है उसके ऊपर अगर वो बाद में भी वही बात कर रहे हैं, ऐसे आज दिखता नहीं। उन्होंने पहले जी एस टी को अपोज किया था, आज बोल रहे हैं जी एस टी करेक्ट है। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो उन्होंने पहले, उनके क्लिप्स हैं सोशल मीडिया पे,
बुलेट ट्रेन की बुलेट ट्रेन की आप ईंट भी नहीं लगने देंगे, या आपका
सोशल मीडिया पे। जी बिल्कुल बिल्कुल
उसके लिए जो भी लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम होगा आपके अपने तरीके से सरकार से पंगा लेने की जरूरत, उसमें कोई।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
चलिए, तो इससे हम आपके अगले कार्टून की तरफ आते हैं।
आ?
अगला एक कार्टून आपने निकाला था, वो हम वो हम आपको दिखाना चाहेंगे। यह है लक्ष्मी पूजन, और आपने लिखा था कि देश चलाने के लिए थोड़े पैसे की जरूरत है और मोदी जी और अमित शाह लक्ष्मी पूजन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पैसे की जरूरत है।
हम्म हाँ, मैं यानी कि सबसे <clears throat> सबसे ज़्यादा पैसे आज उनके पास है। तो, तो लक्ष्मी माता कुछ मांग रही है पैसे, कुछ देश चलाना है, जरा पैसे दे दे।
अच्छा, ये उल्टा है। लक्ष्मी
लक्ष्मी मांग रही हैं मुझे देश चलाना है, मुझे कुछ पैसे दे दे। तो वो लक्ष्मी जो देवी है वो उनसे पैसे मांग रही है।
सत्ताधारी पार्टी है, उनको डोनेशंस मिल रहे हैं, कांग्रेस को भी मिलते थे, हर सत्ताधारी पार्टी को डोनेशन मिलते हैं।
देखिए, डोनेशन डोनेशन और डाका डालना ये बहुत अलग अलग बातें हैं।
इलेक्शन में
मैं आपको सबको दिखाने के लिए मैंने एक मैं आज एक हिंदू हिंदू न्यूज़पेपर में एक आई हुई न्यूज़ में लेके आया हूँ। एक दो तीन दिन पहले की न्यूज़ है वो, ये वो न्यूज़ है। और इस न्यूज़ में उन्होंने बताया है कि एक माइनिंग कंपनी है जिनके नाम जिनका जिनके ओनर है शेखर रेड्डी,
हम्म कर्नाटक में।
कर्नाटक। आठ नवंबर को आ, रात को बारह बजे ताली बजा के नोट बंद कर दी थी, कागज का टुकड़ा कहा था। उसके बाद सारे की सारी आ, सारा का सारा देश आ, बैंकों के बाहर खड़ा था नोट बदलने के लिए। पैसे नहीं थे बैंकों के पास, वो कह रहे थे अभी तक पैसे प्रिंट नहीं हुए हैं। ऐसी हालात में कम से कम कुछ सत्तर अस्सी लोग उस लाइन में मर गए, मारे गए। ये आठ नवंबर को हुआ नोटबंदी।
जी।
ये न्यूज़ है आठ दिसंबर की, और आठ दिसंबर को इस शेखर रेड्डी के पास नए दो हज़ार के नोटों के तैंतीस करोड़ साठ लाख रुपए मिले, नए नोट, कैश मिली है। ये कहां से आए पैसे? जहां पे लोगों को पैसे नहीं मिल रहे थे, लोग लाइन में खड़े हो रहे थे, बैंक बोल रही कि हमारे पास पैसे नहीं है। और ये मैं बस एक उदाहरण है ये कि एक आदमी के पास तैंतीस करोड़ साठ लाख की कैश मिलती है नए नोटों में, दो हज़ार के नोट, जिसका फोटो भी छपा हुआ है।
तो ये पैसे आए कहां से?
मोदी जी का कहना है जी जी
नहीं, मैं मुझे पूरा कर दे दो। मुझे अभी तक समझा नहीं ये नोटबंदी की क्यों, किस लिए की? एक जो इंजन चल रहा था उसे बंद करवाया और लोगों को बोल रहा अभी धक्का मारो। ये कौन सी गाड़ी चलाने का तरीका है मुझे नहीं पता।
कंप्यूटर में एक कहावत, एक एक टर्म होती है, रीबूट, रीबूट करना।
मुझे पूरा करने मुझ, मुझे पूरा करने दो।
नहीं, मैं मैं उस उसी में आना चाहूंगा जी, ठीक है।
नहीं, मुझे पूरा करने दो। ये नौ तारीख यानी आठ की रात को नौ को ये बंद हुआ। उन्नीस तारीख को मैंने एक भाषण दिया था, वो यूट्यूब पे आज भी है, जिसमें मैंने सब सारी चीज़ें क्लियर की थी।
मीडिया ने भी कवर किया था वो भाषण, कवर किया था वो भाषण।
मीडिया ने देख क्या होता है, आप लोग मेरा भाषण है तो कवर करते ही है, मैं बाकी न्यूज़ की बात कर रहा हूं जो देश में हो रहा है।
ठीक ठीक है।
आज ये कह रहे हैं, यानी उन्होंने एक आंकड़ा दिया था, एक कहा था कि सोलह लाख करोड़ रुपया पूरे देश में घूम रहा था उस वक्त, सोलह लाख करोड़। उन्होंने कहा था कि उसका कारण दो बताए थे कि एक तो काला धन है इस देश में, और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान या किसी कंट्री से फेक करेंसी अपने यहाँ पे आई है, जिसका जो रिपोर्ट दिल्ली की संस्था ने दिया है वो चार सौ या साढ़े चार सौ करोड़ का था, यानी एक शाहरुख खान आमिर खान की दो फिल्में, यानी चार सौ साढ़े चार सौ करोड़ के लिए आपने सोलह करोड़ सोलह लाख करोड़ रुपया बंद कर दिए, निकाल दिए। हम्म आज ये कह रहे हैं कि निन्यानवे परसेंट पैसे वापस आ गए।
आर बी आई का रिपोर्ट।
आर बी आई का रिपोर्ट है निन्यानवे परसेंट पैसे वापस आ गए। तो कहां गया काला धन और कहां गई वो फेक करेंसीज? मुझे पहले ये आंकड़ों के ऊपर ही विश्वास नहीं है कि पहले जो उन्होंने बताया कि सोलह लाख करोड़ रुपया घूम रहा था, पहले ये वो सोलह लाख थे या बीस लाख थे या बारह लाख थे, क्योंकि मुझे जो जानकारी मिली है वो ये है कि इस गवर्नमेंट ने पैसे प्रिंट ज्यादा करवाए हैं अपने अपने लिए। जहां पे लोगों के पास पैसे नहीं है, बिजनेसमैन बिजनेस हाउसेस चिल्ला रहे हैं, जो व्यापारी हैं इस देश के वो चिल्ला रहे हैं, सब लोग चिल्ला रहे हैं, और बीजेपी के पास इलेक्शन लड़ने के लिए पैसे हैं बहुत, फिर वो उत्तर प्रदेश की हो या पंजाब की हो या मुंबई महाराष्ट्र में जो कॉर्पोरेशन इलेक्शंस हुए वो तो एक मिनी असेंबली इलेक्शन थी। आपको मालूम है कितने पैसे खर्च किए हैं बीजेपी ने? अभी आप नहीं मान मुंडी हिलाएंगे, अभी तक कर रहे थे आप। <laughs> लेकिन आपको मालूम होगा कि कितने पैसे खर्च हुए इनके कैंपेन के ऊपर, कहां से पैसे आए, कितने पैसे बांटे गए, ये पैसे आए कहां से, और जो भी पैसे बांटे गए हैं वो नए दो हज़ार के नोट हैं और नए पाँच सौ के नोट हैं।
तो इसके बारे में आप चुनाव चुनाव आयोग के पास शिकायत कर सकते हैं कि इस तरीके के
लोगों के पास पैसे, सबके पास की, देखिए अभी बात ऐसी है कि सब सबने सबके पास शिकायत की है, देश के बड़े बड़े नेता ये सब लोग सब कुछ बोल रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि कोई बोल नहीं रहा है।
नहीं, लेकिन ठीक है, मेरा सवाल ये था इसको लेकर जो आपने मुझे रोका था, एक एक सिस्टम होती है बेसिक,
नहीं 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 मैं मैं आता हूं, एक मिनट, आप बताइए, पूछिए मुझे। तो इसलिए वो लक्ष्मी देवी जो है वो इन दोनों के पास पैसे मांग रही है कि देश के पास पैसे नहीं है, देश चलाने के लिए पैसे नहीं है, आपके पास पैसे है तो मुझे पैसे दे दो थोड़े। मैं कंप्लीट कर रहा हूं, आपने कार्टून से शुरुआत की थी, सो मैंने
ओके, वही कार्टून हम दिखा रहे हैं दोबारा।
हम्म
मोदी जी ये कहते हैं कि सिस्टम को अगर सुधारना है तो उसको जो कंप्यूटर में टर्मिनोलॉजी होती है रिबूट करना पड़ता है आपको सिस्टम, अगर करप्ट हो जाता है तो तो उसकी वो कोशिश थी एक। दूसरा उनका कहना है कि वो लोग खास करके विरोध कर रहे हैं जिनकी दुकान बंद हो गई है।
नहीं देखिए, ये बात करने के लिए तो ठीक थे, पहले एक तीन साल पहले तो इनकी भी दुकान बंद ही थी, बिजनेस हाउसेस और व्यापारियों ने पैसे दिए इसलिए इन्होंने सोशल मीडिया और मीडिया को खरीद लिया। अब ये ना मत कहिए,
क्या अगर मीडिया को खरीदा होता तो आज आप यहाँ बैठे नहीं होते, आप बात कर रहे हैं आज मीडिया के।
नहीं, बात अलग होती है। देखिए ये जो मीडिया के जितने भी मालिक है ना, जितने चैनल्स के मालिक, चैनल के पत्रकार और संपादक जो है ना वो अलग बातें कर रहे हैं और चैनल के मालिक जो है वो अलग बातें कर रहे हैं, क्योंकि हा, उनके हाथ पत्थरों के नीचे है। ज़्यादा यही मुझे ज़्यादा बात करने के लिए मत कहिए।
ठीक है, हम हम मोदी जी पर बात कर रहे हैं तो उसी पर रहते हैं।
हाँ, वो बेहतर है, वो बेहतर है, क्योंकि बाद में आपको भी ऑफिस जाना है सबको।
हाँ, तो हम ये बात कर रहे थे कि मोदी जी कहते हैं कि जिन जिनको नुकसान हुआ नोटबंदी के वजह से, जिनका काला धन वो निकाल नहीं पाए, वो वो पार्टियां ज्यादा उसको लेकर
नहीं नहीं देखिए, नहीं कौन सा काला धन, नहीं कौन सा काला धन आज बाहर कैश घूम रही है।
कैश क्रंच उन पार्टियों को हुआ जिनके पास काला धन था।
देखिए बात हम लोग एक पहली बात समझनी चाहिए कि आज जो स्थिति, देखिए मैं एक आपको बता रहा हूं, मैं कोई आ, आ, इस पार्टी का विरोधक हूं, इस पार्टी का विरोध कर रहा हूं, बात ऐसी नहीं है, बात बात परिस्थिति की है। मोदी जी को मैंने जो पहले कहा था कि राजीव गांधी के बाद इतनी बड़ी संख्या में उनको आज बहुमत मिला हाथ में, और जब पूरी दुनिया में रिसेशन चल रहा था तब मनमोहन सिंह जी ने एक ये देश को संभाला।
हम्म वो इंजन आपने क्यों बंद कर दिया? अगर आपको काला धन निकालना था तो उसके तरीके तो आपके पास है, आपके पास सिस्टम है, पूरा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, बहुत सारे आपके पास सिस्टम्स है जिससे आप काला धन निकाल सकते थे, जिसके लिए पूरा पैसा बंद करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। आज स्थिति ऐसी है कि बाकी सब चीजें हम लोग बाजू में कर रहे हैं और जिस आर्थिक स्थिति में हम लोग नीचे गए हैं उसको ऊपर लाने में हमारा हमारी एनर्जी जा रही है पूरी देश की। जिनके पास इतना बड़ा बहुमत था, रादर है, मुझे लगता था कि इस देश के जितने भी बिजनेस हाउसेस है, जितने भी व्यापारी है, जितने भी जो जो आर्थिक स्थिति इस देश की सुधार सकते हैं, मुझे लगता था कि मोदी जी को उनको एक आंख मारनी चाहिए थी और उनको बोलना चाहिए था कि दुनिया भर में घुसो, इस देश की तरक्की करो, इस देश में पैसे लाओ और बाकी जो देश है वो कॉन्कर करो। जो आज चाइना कर रही है, मुझे लगता है कि वो फैसिलिटीज आज अपने यहाँ के लोगों को अगर गवर्नमेंट की तरफ से मिलते, वंडर्स करते हमारे लोग।
एक
हमारे लोगों में क्या कमी है? हमारे बिजनेसमैन जो है, कम्युनिटी जो है, व्यापारी जो है, उनमें क्या कमी है? उनको आपने इस स्थिति में क्यों लाया? इस देश की आर्थिक स्थिति इस तरफ इस तरह से क्यों लेके आए आप? आपको कोई आवश्यकता नहीं थी, कोई जरूरत नहीं थी। आज गुजरात ले लो, महाराष्ट्र ले लो, हर स्टेट ले लो आप, बहुत सारे काबिल लोग इस देश में पड़े हुए हैं जिनको आपने पीछे खींचा, इस पूरे देश की आर्थिक स्थिति बिगाड़ दी और उसके बाद आप कह रहे हैं कि उसको अभी निकालते हैं बाहर। क्यों? कोई खेल है? कोई मजाक है? इस देश का सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो पॉपुलेशन का है, उस पॉपुलेशन के सब्जेक्ट में हाथ डालना चाहिए था। जैसे चाइना में है, वहां पे तो डेमोक्रेसी है नहीं, लेकिन आपके पास बहुमत था। बहुमत के आधार पे अगर आप इस पॉपुलेशन को अगर हाथ डालते, लोग दुआएं देते।
एक बदलाव हम देख रहे हैं कि आपने अभी अभी कहा कि मनमोहन सिंह ने देश को डूबती आर्थिक स्थिति से बचाया।
बिल्कुल
ये उल्टी गंगा बह रही है। जिस कांग्रेस को हम आप गाली देते थे कि इस कांग्रेस ने पूरी तरीके से देश का नुकसान किया है,
नहीं, आप, आप नहीं आप, आप समझ नहीं रहे। लोग जो गाली देते थे वो राहुल गांधी के बारे में कहते थे, वो मनमोहन सिंह के बारे में नहीं कहते थे।
तो कांग्रेस सरकार
आप narendra modi जी से लेके सारे जितने भी बीजेपी के नेता हैं वो मनमोहन सिंह जी के बारे में नहीं कहते थे, वो राहुल गांधी के बारे में कहते थे। आज वही, यानी ऐसे किसी के बारे में बोलना नहीं चाहिए, लेकिन वो जिस तरह से उन्होंने वो राहुल गांधी कौन है, पप्पू है, पप्पू है, पप्पू है, जिस तरह से किया, वही राहुल गांधी आज गुजरात में जाके झप्पू हो रहे हैं।
उनकी रैलीज में जितने लोग आ रहे हैं उससे डर के प्रधानमंत्री आठ आठ बार नौ नौ बार गुजरात जा रहे हैं। जिस आदमी को, जिस राहुल गांधी, उनको अगर आप इस तरह यानी कि ह्यूमिलेट करते रहे इतने साल, वही आदमी अगर आज गुजरात जा रहा है तो आप डर, आपको डर किस बात का है? लेकिन वही आदमी जब जाके वहां पे लोग इकट्ठा कर रहे हैं, हजारों की लाखों की तादाद में लोग वहां पे उनके पीछे आ रहे हैं, उनकी उनके भाषण सुन रहे हैं, तो आज आपको क्यों डर लग रहा है उनसे? इतने इतने चीफ मिनिस्टर क्यों जा रहे हैं वहां पे? मुझे दुख इस बात का है, देखिए, कि एक तो इस तरह का इस देश में बहुमत हर किसी को नहीं मिलता, और जब आपके हाथ में इतना बड़ा बहुमत आने के बाद अगर आप ऐसी चीजें करते रहेंगे, देश की पूरी आर्थिक स्थिति को बिगाड़ बिगाड़ देंगे, कैसे होगा?
ये टर्न अराउंड की जो आपने बात की है उसी पर आपका अगला व्यंग्य चित्र है, ये आखिरी व्यंग्य चित्र हम दिखाना चाहेंगे।
क्या है?
आ, ये जो आपने निकाला था व्यंग्य चित्र, ये कार्टून जो जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो है आ, इसको कहते हैं रिग्रेसिव मानसून, यानी रिटर्न मानसून।
हाँ,
बारिश के आखिरी दिनों में एक जोरदार बारिश आती है, वापस जाती है बारिश।
जो वापस जाती है बारिश।
और सोशल मीडिया आपने दिखाया हुआ है और आपके चहीते कैरेक्टर्स है उसमें, मोदी जी है, शाह है, अरुण जेटली है। सोशल मीडिया का उन पर वार हो रहा है। तो ये एक ची, चीज़ें बदल रही है देश में, टर्न अराउंड हो रहा है, विपक्ष के लिए एक जगह बन रही है, आपको ऐसा लगता है अभी? इतने दिन विपक्ष पूरी तरीके से हाशिए पर था,
देखिए, ये तो हो ही रहा है, लेकिन मुझे इस आ, ये जो बारिश जो वापस की बात है, इसमें मीडिया भी सुधर रहा है। मीडिया को भी लग रहा है कि यार कुछ गलती कर रहे हैं हम लोग, कुछ चीजें नहीं दिखा रहे हैं हम लोग।
उम्मीद है कि विपक्ष को भी लग रहा है कि कुछ गलतियां हो गई, कन्विक्शन नहीं दिख रहा था विपक्ष में।
नहीं, बात कन्विक्शन की नहीं है, बात वो बहुत सारी चीजें हैं इसमें, पैसे हैं, बहुत सारी चीजें हैं। अभी जाने दो मुझे, मेरा मुंह मत खुलवाओ। लेकिन इस क्या है, यही सोशल मीडिया यूज करके बीजेपी सत्ता में आई थी, तब सब कुछ चल रहा था, तब अच्छा चल रहा था। और जब ये उनके ऊपर जब आया तो जो लिखेंगे बीजेपी के खिलाफ या मोदी जी के खिलाफ या किसी के खिलाफ, तो एफ I R दर्ज करेंगे। ये कौन सा तरीका है?
सोशल मीडिया पर लिखेंगे।
सोशल मीडिया पे कोई लिखेगा या कुछ उसने कुछ पोस्ट डाल दी तो उसके ऊपर एफ I R दर्ज करेंगे, ये कौन सा तरीका है? यानी आपने जो किया वो सही किया, आपके ऊपर जब आया तो वो गलत है। और इस देश के लोग तो बर्दाश्त थोड़ी करेंगे ऐसे।
एक साल, दो साल, ढाई साल, तीन साल लोगों ने बर्दाश्त किया, उसके बाद तो थोड़ी करेंगे।
आपने कहा कि मोदी मतलब देश नहीं है, अगर हम
बिल्कुल इनकी कोई भी जो ये कुछ भी कहते हैं उसको अगर विरोध किया तो ये कहते हैं कि हम लोग जो विकास की बात कर रहे हैं उसको जो विरोध करेगा वो देश को विरोध करे। अरे आप थोड़ी देश है, देश यानी इस देश की जनता है। आपका आपको अगर कोई विरोध कर रहा है, आपकी भूमिका को विरोध कर रहा है, तो इसका मतलब आप, आप देश को थोड़ी विरोध कर रहा है, आपकी भूमिका को विरोध कर रहा है। और क्या है ना, मैं मैंने जब से देखा है, जब मैंने जब इमरजेंसी इंदिरा जी ने जब लाई थी, उसके बाद जब भी अपोजिशन पार्टी, रूलिंग पार्टी जब भी बनी है ना, तो उनको दुश्मनों की जरूरत ही नहीं होती। फिर वो मोरारजी देसाई जी की सरकार ले लो, वी पी सिंह जी उनकी सरकार ले लो, या आज मोदी जी की सरकार ले लो, वो अपने आप ही इतना गड्ढा खोदेंगे ना अपने लिए कि दूसरों की जरूरत ही नहीं है। एक अटल जी का बीच में सरकार था, एन डी ए का सरकार था, एक अटल जी का स्वभाव और उनका उनकी पर्सनालिटी के हिसाब से, उनका उनका काम करने का तरीका, उसके हिसाब से वो एक आ, वो एक सरकार चली जहाँ पे ऐसे कोई आ, बहुत बड़े निर्णय लिए गए उस वक्त भी, लेकिन ऐसे कोई आ, आ, क्या कहते हैं जानलेवा निर्णय नहीं ले गए लिए गए।
अर्थ शैटरिंग डिसीजन,
हाँ, जानलेवा ही बोल सकते हैं, क्योंकि इतने लोग कतार में जो गए नोटबंद होने के बाद, तो वो एक होता है कि अपोजिशन मुझे जब भी आती है आ, सेंटर में, आज तक देखा है कि तो वो संभाल नहीं पाए कभी।
लेकिन आज की तारीख में जो एक समय विपक्ष था वो,
हर एक आया तो उसे लगा मैं क्रांति करूंगा। क्रांति करो, लेकिन मुझे लगता है कि अभी आप सत्ता में हैं।
लेकिन यहां पर विपक्ष के लिए जगह कहां पर है? विपक्ष जितना कन्विक्शंस के साथ, भरोसे के साथ जिन आगे आना चाहिए, उतना विपक्ष नहीं आ रहा है। इसी का फायदा तो बीजेपी उठा रही है।
नहीं मु,
आज बीजेपी सत्ताधारी पार्टी है, आज वो पहले जैसी विपक्षी पार्टी नहीं है।
नहीं मुझे लगता है कि अभी नहीं मुझे लगता है कि गुजरात इलेक्शन के बाद बहुत बड़े पैमाने पे आएगी।
जिस तरीके से मजबूत सरकार की जरूरत है, उतनी ही कन्विक कन्विक्शन के साथ विपक्ष की भी जरूरत है, भरोसेमंद विपक्ष की जरूरत है कि जिस पर लोग भरोसा कर सकें।
हाँ, टाइम लगता है, टाइम लगता है, लेकिन आ, मुझे लगता है अगले साल से दिखाई देगी पूरे देश में।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि आप विपक्ष की भूमिका निभाएं और जितनी मजबूत सरकार की ज़रूरत होती है किसी भी देश या प्रदेश के लिए, उतनी ही मजबूत विपक्ष की भी ज़रूरत होती है। आपसे उम्मीद है कि आप विपक्ष की भूमिका उसी तरीके से निभाएं और आप इस कार्यक्रम में आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।
धन्यवाद।